हेलो गाइज, आपका हमारे YouTube channel Technical Sweta में स्वागत है। Guys aaj ke is video में ham uco bank ka ATM का पिन जनरेट करना सीखेंगे। Guys agar aap janna chahte hain ki uco bank ka ATM pin generate kaise kare ya phir uco bank ATM green pin kaise banaye to guys aaj ka ye video aapke liye kafi helpful hoga. तो गाइज न्यू एटीएम का पिन जनरेट करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल से कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है। तो गाइज यहाँ पर हम क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेते हैं। क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है uco bank. तो uco bank सर्च करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा जनरेट ग्रीन पिन। तो गाइज यहाँ पर आपको जनरेट ग्रीन पिन के इस ऑप्शन में क्लिक कर देना है। जनरेट ग्रीन पिन के ऑप्शन में क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो गाइज यहाँ पर आपको कुछ टर्म एंड कंडीशन देखने को मिलेगा। तो गाइज यहाँ पर आप टर्म एंड कंडीशन को पढ़ सकते हैं और टर्म एंड कंडीशन को पढ़ने के बाद यहाँ पर आपको इस टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना होता है। तो इससे एक्सेप्ट करने के लिए आपको यहाँ पर इस बॉक्स को टिक करना है और बॉक्स को टिक करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा प्रोसीड का। तो गाइज यहाँ पर आपको प्रोसीड के इस ऑप्शन में क्लिक कर लेना है। प्रोसीड के ऑप्शन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा जनरेट ग्रीन पिन और रीसेट पिन। तो गाइज यहाँ पर आपको जनरेट ग्रीन पिन के इस ऑप्शन में क्लिक कर देना है। इस ऑप्शन में क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो गाइज यहाँ पर आपको अपना कुछ डिटेल्स फिल करना है। तो गाइज यहाँ पर आपका पहला ऑप्शन है your debit या फिर एटीएम कार्ड नंबर। तो गाइज आपका एटीएम का जो भी कार्ड नंबर है वह यहाँ पर आपको डाल लेना है। एटीएम कार्ड नंबर डालने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा कार्ड एक्सपायरी। तो गाइज आपका एटीएम कार्ड का जो भी एक्सपायरी है वह यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। एक्सपायरी डेट सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको दूसरा एक ऑप्शन मिलेगा सीवीवी। तो गाइज यहाँ पर आपको अपने एटीएम कार्ड का जो सीवीवी नंबर है वह यहाँ पर आपको डाल लेना है। सीवीवी नंबर डालने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा अकाउंट नंबर का। तो गाइज आपका बैंक का जो भी अकाउंट नंबर है वह यहाँ पर आपको डाल देना है। अकाउंट नंबर डालने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा न्यू पिन का। तो गाइज अब आप अपने एटीएम का जो भी पिन रखना चाहते हैं वह यहाँ पर आपको फोर डिजिट का कोई भी स्ट्रॉन्ग पिन डाल लेना है। न्यू पिन में पिन डालने के बाद यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा कंफर्म न्यू पिन का। तो गाइज आपने न्यू पिन में जो भी पिन डाला था वही पिन यहाँ पर आपको दोबारा कंफर्म करने के लिए डाल लेना है। कंफर्म न्यू पिन में पिन डालने के बाद यहाँ पर आपको कुछ कैप्चा लिखा हुआ दिखाई पड़ेंगे। तो गाइज यहाँ पर आपका जो भी कैप्चा लिखा हुआ है वही कैप्चा यहाँ पर आपको नीचे इस बॉक्स में लिख देना है। सारा डिटेल्स डालने के बाद यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा सेंड ओटीपी का। तो गाइज यहाँ पर आपको सेंड ओटीपी के इस ऑप्शन में क्लिक कर देना है। जैसे आप सेंड ओटीपी के इस ऑप्शन में क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आपको अपना एटीएम कार्ड जो है दिखाई पड़ेंगे। यहाँ पर आपको एटीएम कार्ड का जो फर्स्ट चार डिजिट है वह यहाँ पर आपको दिखाई पड़ेंगे और जो आपका लास्ट चार डिजिट है वह भी यहाँ पर आपको दिखाई पड़ेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपका एक बॉक्स है इंटर ओटीपी कोड का। तो गाइज आपके अकाउंट में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस मोबाइल नंबर में आपका एक ओटीपी सेंड किया जाता है। तो गाइज वह ओटीपी यहाँ पर आपको डाल लेना है। ओटीपी डालने के बाद यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा सबमिट का। तो गाइज यहाँ पर आपको सबमिट के इस ऑप्शन में क्लिक कर देना है। तो गाइज जैसे आप यहाँ पर सबमिट के ऑप्शन में क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आपका जो एटीएम का पिन है वह सक्सेसफुली जनरेट हो जाएगा। तो गाइज इस तरह से आप बहुत ही आसानी से uco Bank Ka ATM का पिन जो है जनरेट कर सकते हैं। तो गाइज आई होप ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। तो इसी तरह के हेल्पफुल वीडियो पाने के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ इससे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि आपके दोस्तों को भी इस वीडियो का जानकारी मिल सके।